भारत की पाँच श्रापित जगहें जहां जाने से आज भी कतराते हैं लोग। कुलधारा गांव, कुलधारा विलेज, राजस्थान के जैसलमेर शहर से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद कुलधारा गांव है, जिसे आज से नहीं बल्कि प्राचीन काल से श्रापित माना जाना जाता है। कहावत के अनुसार इस गांव में ब्राह्मण रहते थे, लेकिन इस गांव की लड्डिकियों पर दीवान की गंदी नजर रहती थी और उनके साथ मनमानी करता था। इस डर से सभी ब्राह्मण गांव छोड़ दाह कर चले गए और जाते जाते उन्होंने श्राप दिया कि ये गांव कभी भी नहीं बसेगा। इसके कुछ समय बाद ये गांव खाली हो गया और आज भी यहां कोई नहीं रहता और न ही बसने की हिम्मत करता है। अब ये गांव खंडहर बन चुका है। रूपकुंड झील, Roopkund lake, Roopkund lake haunted story. शायद आपको यकीन न हो, लेकिन भारत के उत्तराखंड में एक ऐसी झील है जिसे सदियों से श्रापित और डरावनी जगह मानी जाती है। जी हां, हिमालय की गोद में मौजूद रूपकुंड झील एक श्रापित झील है। कहा जाता है कि इस झील और झील के हर तरफ नरकंकाल फैले हुए हैं। अभी तक कोई यह नहीं बता पाया है कि यह नरकंकाल कहां से आए हैं। कई लोगों का मानना है कि यह एक श्रापित जगह है जहां हजारों लोगों को दफना दिया गया था। यहां आज भी कोई जाने की हिम्मत नहीं करता है। गंधर्वपुरी गांव, गंधर्वपुरी विलेज। भारत का दिल बोले जाने वाला राज्य यानी मध्य प्रदेश एक नहीं बल्कि कई पवित्र जगहों के लिए दुनिया भर में फेमस है, लेकिन इस राज्य में स्थित गंधर्वपुरी गांव भारत की श्रापित जगहों में भी शामिल है। इस गांव को लेकर कहानी है कि सदियों पहले इस गांव पर राजा गंधर्व सेन राज करता था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से उसने श्राप दिया और यह पूरा गांव पत्थर का बन गया है। कहा जाता है कि आज भी हजारों किमी अंदर गांव का अस्तित्व मौजूद है। यहां आज भी कोई बसने का नाम नहीं लेता है। पिठौरिया गांव, पिथौरिया विलेज या श्रापित गांव भारत के किसी और राज्य में नहीं बल्कि झारखंड में मौजूद है। झारखंड के रांची शहर से लगभग 20 किमी की दूरी पर मौजूद पिठौरिया गांव एक श्रापित गांव है। कहा जाता है कि एक विश्वनाथ नाथ नाम के व्यक्ति को जबरन मौत की सजा सुनाई गई। इस घटना के बाद विश्वनाथ नाथ ने गांव को श्राप दिया कि यहां बिजली गिराते रहेगी और यहां मौजूद किला वीरान हो जाएगा। इस श्राप के कुछ दिन बाद ही असर दिखाई देने लगा और लोग भी गांव छोड़कर भाग गए। इसे भी बिहार की इन भुताहा जगहों पर आज भी कोई अकेले नहीं जाना चाहेगा। भानगढ़ फोर्ट, भंगर फोर्ट, यह फेमस फोर्ट सिर्फ श्रापित ही नहीं बल्कि भारत की एक बेहद ही खौफनाक जगह भी है। कई लोगों का मानना है कि भानगढ़ फोर्ट पर एक तांत्रिक का श्राप है। कहा जाता है कि गुस्से में एक तांत्रिक ने श्राप दे दिया, जिसके बाद यहां हर दिन अजीबोगरीब घटनाएं होती रहती हैं। कई लोगों का मानना है कि रात के समय इस फोर्ट के रोने, चीखने और चिल्लाने की वजह आती रहती है। सुबह सुबह यहां सिंदूर और नींबू भी मिलता है। इस और खौफ के चलते कोई नहीं अकेले जाने की हिम्मत नहीं करता है। कुर्सियांग हिल स्टेशन को भी।